Hello students, welcome back. आज हम history standard fifth lesson number six stone age stone tools पढ़ेंगे। सो stone age के टाइम पर जो स्टोन टूल्स यूज़ किया जाता था इस लेसन में आज हम जानेंगे। 6.1 types and forms of tools according to the type of task. 6.2 stone age tools, यानी फर्स्ट कॉन्सेप्ट में टाइप्स बता रहा है एंड सेकंड में उनका स्टोन एज टूल्स क्या था। सो, यहाँ पर 6.1 types and forms of tools according to the type of task, यानी जो वो टूल्स यूज़ करते थे अकॉर्डिंगली यानी टाइम के मुताबिक वो उस टाइप का टास्क जो रहता था उसका टूल्स यूज़ किया जाता था। यानी अगर बिग हंट हो रहा है तो लोग कोई बड़ा सा टूल यूज़ करते थे, अगर कुछ छोटा है तो छोटा मोटा टूल्स यूज़ करते थे। तो यहाँ पर टाइप्स ऑफ टूल्स भी है और according to their type of task. If we saw a shiny object buried in the ground, what would we do to take it out? अगर हमने कोई भी रास्ते में एक शाइनी ऑब्जेक्ट देखा, या तो एक शाइनी ऑब्जेक्ट जो बरीड है, या बरीड है यानी कि मतलब दफन है यानी कवर्ड है, वो अंदर है ग्राउंड में, तो हम क्या करेंगे, क्या हम उसे बाहर निकालेंगे? क्वेश्चन ये है, what would you do to take it out? तुम क्या करोगे अगर वो अंदर है तो उसको निकालने के लिए क्या है? Perhaps we wouldn't, we would scrape it out with our fingers. Maybe, perhaps का मतलब है मे बी, शायद हम अपने हाथों से यानी अपने फिंगर्स से उसे बाहर निकालें। स्क्रेप का मतलब है टू रिमूव, यानी स्क्रेप इट आउट यानी हम बाहर उसे निकाल सकते हैं अपने हाथों की उंगलियों से। If that did not work we might try to dig it out with a twig और स्टिक। अगर वो काम नहीं करा तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट डिग करेंगे यानी उसे खोदेंगे किसके साथ, ट्विग यानी कि ब्रांचेस जो ट्रीज की होती है ब्रांचेस उससे, या तो स्टिक्स या तो कोई भी लकड़ी से। If that too did not work, अगर वो भी काम नहीं करा, we would have to look for a pointed stone. अगर ये भी वर्क नहीं किया तो हम क्या करेंगे, एक पॉइंटेड स्टोन लेंगे। That should do the job, ये काम कर सकता है। But if it still doesn't then we would have to get an iron rod to dig that shiny object out. अगर वो भी काम नहीं करा तो वो आयरन रॉड लेंगे, उससे डिग करेंगे उसे यानी खोदेंगे और वो शाइनी ऑब्जेक्ट जो कवर्ड है यानी अंदर है बरीड उसे बाहर निकालेंगे। This shows that we need to choose the tool according to the demand of the task. So अब हमें पता चला कि यहाँ पर हमें एग्जाम्पल जैसा बताया था कि जो शाइनी ऑब्जेक्ट है उसको वो बरीड है तो हम उसे निकालेंगे कैसा। तो पहले था स्क्रेप करेंगे यानी बाहर निकालेंगे फिंगर से, अगर वो काम नहीं करा तो ट्विग यानी ब्रांचेस या तो कोई भी स्टिक लकड़ी लेंगे उससे भी बाहर निकालेंगे। इफ वो भी वर्क नहीं किया तो सेकेंड थर्ड आइडिया क्या है कि हम एक पॉइंटेड स्टोन लेंगे। अगर वो भी नहीं काम हुआ उससे तो आयरन रॉड है, आयरन रॉड लेकर उसे निकालेंगे।
It this shows that we need to choose the tool according to the demand of the task. तो ये क्या बताता है कि हमें जो टास्क है यानी जो काम है उसके मुताबिक उसके डिमांड पर हमें क्या लेना है, क्या टूल यूज़ करना है, वैसा ही हमें समझा, समझाने ये चाह रहे इस टेक्स्ट बुक में। तो यही सेम चीज़ है जो stone age मैन ने यूज़ किया था according to their task. The following four factors determine our choice of tools. तो यहाँ पे कोई फोर फैक्टर्स हैं ऑफ चॉइस ऑफ टूल्स के। First, availability of resources. Second, minimal use of time and energy. Minimal का मतलब है small amount. Third, maximum efficiency, यानी उससे कहीं ज़्यादा एनर्जी चाहिए, एफर्ट्स चाहिए उस चीज़ के लिए। Fourth, skill of handling tools which is acquired through practice. तो स्किल यानी उसका एक स्किल चाहिए, यानी हैंडलिंग करना, यानी कैसे उस टूल्स को हैंडल करना है, कैसे उस टूल्स को यूज़ करना है, तो उसमें क्या है, एक प्रॉपर एक स्किल चाहिए, यानी कि उसमें एक अच्छा नॉलेज चाहिए कि टूल्स को कैसा यूज़ किया जाता है। तो उसके लिए क्या चाहिए, टू गेट प्रैक्टिस। अक्वायर्ड का मतलब है टू गेट थ्रू प्रैक्टिस, यानी उसमें कहीं प्रैक्टिस चाहिए। Apes like the chimpanzee also use, apes क्या है, जो चिंपैंजी थे उन्होंने भी क्या यूज़ किया है, stones to break seeds and nuts. Stone use किया था क्या तोड़ने के लिए, सीड्स और नट्स को। They use sticks to stir the ants out from ant hills to catch them. उन्होंने स्टिक्स यूज़ किया था, लकड़ी यूज़ किया था क्या मिक्स करने के लिए, स्टर यानी एक साथ मिलाने के लिए, स्टर का मतलब है मिक्स, एंड या तो एंट हिल्स को बाहर निकालने। Humans too have always been using tools such as bones, stones, dried twigs and sticks as tools. Humans यानी हम जो ह्यूमंस हैं वो भी क्या यूज़ करते थे हमेशा, जैसे कि बोन्स यानी हड्डियाँ और स्टोन्स और पत्थर, ड्राई ट्विग्स यानी कि ब्रांचेस जो सूखी शाखाएँ होती है, और ट्विग्स या तो स्टिक्स लकड़ी होती थी, वह सब ये हमारे टूल्स होते थे। अगर अकॉर्डिंग टू दी हमें अगर कोई चीज़ चाहिए निकालने के लिए तो हमने भी ऐसे कोई चीज़ यूज़ किया होगा। With continuous and minute observation, experimentation and their inborn imagination, humans learned that they could sharpen rods, bones, sticks and stones into tools to carry out their task more efficiently. So, यहाँ पर कई सारे एक ऑब्जर्वेशन किया गया था, यानी उसको देखा गया था। ऑब्जर्वेशन का मतलब है वॉचिंग, यानी टू वॉच एक्सपेरिमेंट्स, जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किया था अलग अलग टाइप के, वो क्या है उनका इनबॉर्न था, इनबॉर्न इमेजिनेशन था। इनबॉर्न का मतलब है a particular quality from birth, यानी कोई भी एक इनबॉर्न जो क्वालिटी थी, यानी बर्थ से ही उन्हें एक वो इमेजिनेशन था। Humans learn that they could sharpen rods. Human ने क्या सीखा कि they could sharp rods, sharpen जो रॉड्स होते हैं उसे शार्प कर सकते हैं, बोन्स को, स्टिक्स को, stones, tools to carry out the task more efficiently. यानी ये सब चीज़ हम यूज़ कर सकते हैं तो जो भी हमारा टास्क है वो ईजीली निकल सकता है। एफिशिएंटली मतलब ईजीली, इसमें ज़्यादा कोई हार्डवर्क या एफर्ट नहीं यूज़ किया जाए ये सब टूल्स यूज़ करने के लिए। कौन सीखा? ह्यूमन्स ने। They also learn that they could give this objects any shape they desired. और ये भी सीखा गया है कि इस सब ऑब्जेक्ट्स को कई अलग अलग आकार यानी शेप्स दे सकते हैं। डिजायर्ड यानी कि मैनी, कई सारे अलग अलग शेप्स दे सकते हैं। In the previous lesson in the previous lesson we saw the stone tools were found in the remains of Homo habilis. तो प्रीवियस लेसन में हमने क्या देखा था, जो होमो Stone Tools थे वो कहाँ फाइंड हुए थे? होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस के रिमेन्स में। We can say that he made them because they were found near his remains. तो हम ये देख सकते हैं कि उन्होंने कहाँ पे इसे फाउंड किया था। But did he make only stone tools? The answer to this question is no, because he made tools from other materials as well. यानी यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि उन्होंने जो स्टोन्स है यानी Stone Tools, क्या उन्होंने सिर्फ Stone Tools की मदद से अपने टूल्स बनाए थे? तो आंसर है नहीं, यानी no, because he made tools from other materials as well. उन्होंने अलग अलग मटेरियल से भी अपने टूल्स को बनाया है। However, of the tools made by human thousands of years ago, only the stone tools can be found today. Stones made from bone are rarely found, but since twigs and sticks decompose easily, we do not find any tools made from them. So यहाँ डीकम्पोज का मतलब है स्लोली डिसअपियर, डिस्ट्रॉय, यानी डीकम्पोज हो जाता है, यानी कि डीके हो जाता है। वो जो भी चीज़ को, जो भी चीज़ ज़मीन पर रहती है, पड़ी रहती है, वो स्लोली चली जाती है। जैसे कि बोन्स रिमेन्स हो जाते हैं, बट जो भी दूसरी चीज़ होती है वो वैनिश हो जाती है, यानी डिसअपियर हो जाती है, क्योंकि वो डीकम्पोज हो जाती है आसानी से। सो यहाँ पे क्या है, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, यानी इसे थाउजेंड ऑफ ईयर्स चले गए हैं, हज़ारों साल चले गए। ये जो Stone Tools ने फाउंड किया था, tools made from bone are rarely found, जो उन्होंने फाउंड किया था कि जो टूल्स बोन से बन सकते वो रेयरली फाउंड, यानी बहुत कम फाउंड हुआ है। But since twigs and sticks decompose easily, but उसके सामने जो ट्विग्स है और स्टिक्स है वो क्या डीकम्पोज हो जाते हैं ईजीली से। यहाँ पर टेबल है, यहाँ पर पिक्चर दिया है, tools made from stones and bones. जो कुछ कुछ यहाँ पर इक्विपमेंट्स है, टूल्स का मतलब इक्विपमेंट्स है यानी औजार है, वो काय से बने हैं, स्टोन्स यानी पत्थर से, and even also bones. So first picture में यहाँ पर बताया है a chopper made from a pebble, यानी एक चॉपर है। फर्स्ट वाला क्या है, a chopper made from pebble. तो यहाँ पर चॉपर किससे बना है, पेबल से, यानी कि एक स्टोन से। पेबल का मतलब है स्टोन, पत्थर।
सेकेंड पिक्चर में यहाँ पर बताया है अ स्क्रेपर यानी जो निकालते हैं स्क्रेप करते हैं, ये स्क्रेपर है। Third a circular hammer stone गोल एक हैमर स्टोन है। Fourth a chopper made from a flake of stone और जो एक चॉपर है किससे बना है? फ्लेक ऑफ़ स्टोन से। यानी कि यहाँ पर फोर्थ वाला है जो फ्लेक्स मतलब बहुत पतला सा एक बहुत पतला पीस होता है, वो फ्लेक्स जिसे कहते हैं। तो ये फ्लेक ऑफ़ स्टोन है, पतला स्टोन है। A borer made from a bone अब जो बॉरर है, ये फिफ्थ वाला क्या है? बॉरर जो बना है बोन के साथ में, बोन से बना है। Six an anther antler used as a pick एक जो एंथलर्स है, वो यूज्ड एज अ पिक यानी वो ऐसे ही ले लिया है। सो, ये था tools made from stone and bones of stone age man next अब हम आगे बढ़ते हैं six point two stone age tools six point two stone age tools है। The period from which mainly stone tools are found is called the stone age जो टाइम है जब से स्टोन फाउंड हुआ है उसे क्या कहते हैं? Stone age The Stone Age is divided into three periods on the basis of the shape and the type of tools found. Stone Age divide है थ्री पार्ट्स में यानी थ्री पीरियड्स में जो बेस करता है यानी शेप और टाइप ऑफ़ टूल फाउंड यानी उसके शेप पर और जो टूल है जो कभी उसके टाइप में फाउंड किया गया है। तो थ्री कौन से कौन से है हम देखेंगे। फ़र्स्ट ओल्ड स्टोन एज और पेलियोलिथिक एज ओल्ड स्टोन एज कहा कहते हैं या तो palaeolithic age palaeo means old palaeo का मतलब है old and lithos lithos means stone तो पेलियो एंड लिथोस को मिला के एक सेंटेंस बनाया आपको पेलियोलिथिक यानी कि old stone age second middle stone age और मेसोलिथिक एज मिडल का है मतलब मिडल का मतलब मेसो एंड लिथिक यानी लिथोस जो हमने देखा था उसका है स्टोन तो यहाँ पर क्या है मिडल मेसो मिडल को कहते हैं। सो, उसको पूरा मिला के क्या है Mesolithic age third new stone age और नियोलिथिक एज न्यू का मतलब है न्यू नियो सो इसे नियोलिथिक एज कहा है। तो कितने कितने थ्री डिवाइडेड है parts of stone age tools stone age Palaeolithic age second middle age और Mesolithic age third new stone age और नियोलिथिक एज नेक्स्ट यहाँ पर है ओल्ड स्टोन एज और Palaeolithic age Homo habilis and Homo erectus who belong to the old stone old stone age both made their tools using the percussion technique. Homo habilis और होमो इरेक्टस ने क्या देखा यानी वो ओल्ड स्टोन एज से बिलोंग करते थे और उन्होंने मेड किया यानी मेड their tools अपने टूल्स यानी अपने इक्विपमेंट्स को किससे बनाया? परकशन टेक्निक से। परकशन का मतलब है साउंड लाइक हिटिंग यानी जिस चीज़ को मारते हैं उसकी आवाज़ आती है। सो परकशन बेसिकली होता है ड्रम्स होता है और अलग अलग जैसे ड्रम और उसके साथ में जो भी ज़्यादा अलग अलग इक्विपमेंट्स आते हैं जिससे हमें बजाने से यानी उसका आवाज़ आता है तो उसे परकशन कहते हैं। परकशन का मतलब है sound like hitting. So percussion technique है, टेक्निक का मतलब मेथड, तो उनका क्या था? Percussion technique. This technique involves beating और striking one large pebble against another to obtain stone flakes. So ये टेक्निक क्या इवॉल्व करती है, यानी बीटिंग यानी मारना या तो स्ट्राइक करना, एक जो स्टोन्स है एक बड़े पेबल को दूसरे पेबल के साथ में एक दूसरे को रगड़ते हैं तो वो क्या ऑब्टेन करता है, एक स्टोन फ्लेक ऑब्टेन करता है, यानी पतले से फ्लेक्स ऑब्टेन करता है। The first tools made in the old stone age with the with this technique were crude, यानी जो पहला स्टोन एज था उसका टेक्निक किससे बना था, क्रूड से। Only one side of those tools had a sharp edge, कोई एक ही साइड ऑफ जो टूल्स थे उसका शार्प एज होता था, यानी वन साइड उसका शार्प एज था। एज का मतलब एक कॉर्नर या तो points. Such tools are known as choppers. इस टूल्स को क्या कहते हैं, चॉपर्स। दे पहले हम पढ़ने से पहले यहाँ पर देखेंगे पिक्चर्स यहाँ पर दिया है, ये चॉपर है, ये चॉपर का पिक्चर है, और स्टोन हैमर यानी स्टोन का जो हैमर है कैसा है, removing minute flakes from bigger flakes, ये कैसा है, एक स्टोन को लेके दूसरे स्टोन से ऐसा उसे रगड़ रहे, स्क्रेप कर रहे हैं, तो उसमें से छोटे छोटे फ्लेक्स निकलते हैं, छोटे छोटे पतले फ्लेक्स यानी पतले पतले से पीसेस निकलते हैं। Removing minute flakes from smaller flakes, अब यहाँ पर से क्या रिमूव कर रहा है, स्मॉल फ्लेक्स यानी छोटे बहुत माइन्यूट फ्लेक्स स्मॉलर फ्लेक्स के साथ में, यानी स्मॉल फ्लेक्स में से और छोटे छोटे फ्लेक्स निकाल रहे हैं। और हैंड एक्स, ये किसका पिक्चर है, एक हैंड एक्स का। They could only be used for breaking nuts और bones. The tools made by Homo habilis were of this kind, यानी उन्होंने क्या यूज़ किया था होमो हैबिलिस ने, they used breaking nuts और बोन्स। ये सब टूल्स को किसके साथ में क्या ब्रेक करने के लिए, नट्स या बोन्स को काटने के लिए यूज़ किया। अब यहाँ पर आता है Homo habilis were of this kind, वो भी ऐसे ही थे। दे इंडिकेट यानी इंडिकेट यानी साइन बताते या तो शो करते हैं that Homo habilis had not yet learn to hunt, यानी वो ये बताना चाहते हैं कि होमो हैबिलिस जो है उन्होंने सीखा नहीं था हंटिंग करना। Flakes of stone would be produced while shaping his tools. Flakes of stone कभी आते हैं यानी शेपिंग जब देते हैं, एक प्रॉपर शेप देते हैं, आकार देते हैं टूल को। He use the flakes for scraping meat from hide, for chopping meat and other food stuffs, for sharpening wooden sticks etcetera. यानी ये सब अलग अलग चीज़ें थी जिससे वो फ्लेक्स को यूज़ करते थे स्क्रेप करने, यानी मीट्स को निकालने के लिए, उसे कट करने के लिए, अलग अलग डिज़ायर्ड शेप देने, अलग फूड स्टफ को शार्पनिंग करने यानी अच्छा एक प्रॉपर पॉइंटेड शेप देने के लिए, वुडन स्टिक्स एंड एक्सेट्रा और अलग अलग दूसरी चीज़ें भी।
Tools like the hand axe and cleaver made by Homo erectus are more proportionate and symmetrical than the choppers made by Homo habilis. Homo erectus ने क्या हैंड एक्स और क्लीवर बनाया था? वो प्रपोर्शनेट यानी इन प्रॉपर वे अच्छे तरीके से बनाया था और सिमेट्रिकल सिमेट्रिकल का मतलब है एग्जैक्ट साइज़ और शेप में जो रहते हैं, बराबर अमाउंट के, उसे सिमेट्रिकल कहते हैं। यानी प्रॉपर साइज़ के साथ में प्रॉपर अमाउंट प्रॉपर शेप के साथ में उसे सिमेट्रिकल और प्रपोर्शनेट का मतलब है in proper way then the choppers made by Homo habilis तो होमो एबिलिस ने एकदम अच्छे से बनाया था। A proportionate and symmetrical tool has to be mentally visualize first तो यहाँ पर क्या था? A proportionate and symmetrical tool has be mentally visualize first यानी अच्छे से विजुअल किया था अपने मेंटल मेंटली यानी अपने दिमाग से उसे इमेजिन किया था, सोचा था पहले, उसे एक प्रॉपर प्रपोर्शनेट प्रपोर्शनेट का मतलब हमने यहाँ पर देखा था, अब इन प्रॉपर वे सिमेट्रिकल यानी exact in size and shape उस टूल को बस इमेजिन किया था। Only then it is possible to made it इसीलिए फिर ही वो ईजी था बनाने के लिए। Homo erectus could mentally visualize his tools even before he actually shape them. Homo erectus जो थे वो पहले अपने दिमाग से सोच सकते थे कि वो टूल्स को टूल को पहले ही शेप देने से। To obtain stone flakes he use things like antlers और और हैमर्स ऐसे टूल्स को शेप देने के लिए फ्लेक्स करने के लिए क्या यूज़ किया जाता था? Tools like antlers as hammers antlers को हैमर्स की यूज़ किया जाता था। He further sharpened the edges of those flakes by scraping off smaller pieces to make scrapers with very sharp edges. It means that Homo erectus was using different tools for different tasks according to the demand of the task. इसका मतलब है it means यानी ये क्या बताते थे जो होमो इरेक्टस है यहाँ पर है पहले ही further sharpen sharpen the edges उन्होंने आगे बढ़े उस एजेस को यानी कॉर्नर्स को अच्छे से एक प्रॉपर एज दिया flakes and by scraping flakes को स्क्रेप किया ऑफ स्मॉलर पीसेस और उसका स्मॉलर पीसेस किया विथ वेरी शार्प एजेस और उसका भी और शार्प एज बनाया। It means that Homo erectus was using different tools for different task according to the demand of the task. तो होमो इरेक्टस इसका मतलब क्या? होमो इरेक्टस डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग टूल्स अलग अलग इक्विपमेंट्स हैं, अलग औजार यूज़ करते थे डिफरेंट टास्क के टाइम पे डिफरेंट टास्क यानी कि कोई भी अलग सिचुएशन के वक्त उस पर सिचुएशन देखकर वो अपना टास्क को यानी अपने औजार को यूज़ किए करते थे।
With his improved tools, Homo erectus could have a greater variety of food because he could now hunt a variety of big and small animals. So इनके इम्प्रूवमेंट के बाद यानी इतने अच्छे होने के बाद होमो इरेक्टस क्या है? ग्रेटर वैरायटी यानी अलग अलग वैरायटी में फ़ूड स्टफ़ को कलेक्ट करते थे यानी हंट भी करते थे। हंट यानी एनिमल्स को हंट करते थे जैसे छोटे या बड़े एनिमल्स को क्योंकि उनके पास अच्छा इम्प्रूवमेंट आ गया था कि वो अब छोटे को भी हंट कर सकते और बड़े से बड़े को भी कर सकते। This included mainly the deer bison rabbit etcetera तो ये इंक्लूड क्या करते हैं? ज़्यादा वो डियर को हंट करते थे, एक बाइसन को और रैबिट को। The Neanderthal man made further progress in tool making techniques. He began to make smaller tools. तो जो नेदरथल मैन थे, उन्होंने प्रोग्रेस किया, यानी वो आगे बढ़े टूल मेकिंग टेक्निक्स में। Homo sapiens brought about revolution in the technique of making tools. Homo sapiens ने क्या किया? टेक्निक किया टूल्स बनाने की। He devised the technique of obtaining long and narrow blades of stone. उन्होंने क्या ऑब्टेन किया? उन्होंने क्या बनाया? डिवाइस का मतलब है न्यू वे, यानी एक न्यू वे निकाला। टेक्निक का मतलब मेथड, यानी न्यू मेथड देखा कि long narrow blades of stone कैसे बनाते हैं। He made various implements like the knife, scraper, borer, chisel etcetera. और होमोसैपियंस ने ऐसे कई सारे इम्प्लीमेंट्स बनाए थे, यानी कि इक्विपमेंट्स या इम्प्लीमेंट्स, औजार जिसे कहते हैं, जैसे कि नाइफ, स्क्रेपर, बॉरर, चीजल और कई सारी चीज़ें। फ्रॉम दिस लॉन्ग ब्लेड्स, किससे? लॉन्ग ब्लेड से। He also began to use ivory and rare stones of the quartz variety for making tools and other articles. उन्होंने किसके साथ में? और आइवरी और जो रेयर स्टोन्स, जो बहुत कम स्टोन्स मिलते हैं और अलग अलग क्वार्ट्ज वैरायटी के, उससे उन्होंने अपने टूल्स को और आर्टिकल्स को बनाना शुरू किया। आइवरी का मतलब क्या होता है? एलिफेंट टीथ, हाथी के जो आगे के दो बड़े दांत होते हैं उसे आइवरी कहते हैं। और रेयर स्टोन्स यानी कि जो मिलते ही नहीं है, यानी बहुत कम होते हैं, बहुत यूनिक होते हैं, बहुत कम, उससे रेयर स्टोन्स कहते हैं। Homo sapiens had made significant progress in gaining knowledge of his environment and in the techniques of making tools and obtaining food. Homo sapiens ने बहुत अलग प्रोग्रेस की, यानी सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस थी। सिग्निफिकेंट का मतलब है important progress in gaining knowledge, यानी अपना नॉलेज को और बढ़ाया, यानी गेन किया, यानी कि बढ़ाया और इम्प्रूवमेंट आई इन एनवायरनमेंट और उसकी टेक्निक्स में। टेक्निक में method of making tools and obtaining food, यानी फूड को भी कैसा ऑब्टेन करना चाहिए, उसका ओरिजिन कहाँ से करना है। This enabled him to stay in one place for a longer period of time. तो ये क्या एबल है उनके लिए? इनेबल का मतलब है एबल, यानी अब वो कर सकते हैं उस चीज़ के लिए कि वो एक जगह पर कई टाइम के लिए रह सकते हैं। Group of Homo sapiens had begun to build huts and अब यहाँ पर क्या है, होमो सैपियंस जो है, अब उन्होंने क्या बनाना शुरू किया है, huts and live in them. Huts यानी कि अपने छोटे-छोटे घर बनाना शुरू किया और वो उसमें रहने लगे। They had also started celebrating social festivals. फिर वो सोशल फेस्टिवल्स बनाने लगे। Many artistic objects and cave paintings created by Homo sapiens were possibly made for this festivals. जो उन्होंने आर्टिस्टिक यानी अपने आर्ट के, अ, ऑब्जेक्ट से जो केव पेंटिंग किया था, were created by Homo sapiens were possibly meant, यानी वो बहुत ईजी था उनके लिए। For this festivals, Homo sapiens had started using ornaments to adorn themselves. फिर वो सोशल फेस्टिवल्स बनाने लगे, पेंटिंग्स करने लगे। फिर उन्होंने क्या किया, ऑर्नामेंट्स पहनने लगा। ऑर्नामेंट्स का मतलब है jewellery. To adorn themselves, adorn का मतलब है टू लुक या तो टू गेट मोर अट्रैक्टिव, यानी और अच्छे दिखने के लिए उन्होंने ऑर्नामेंट्स पहनने लगा। ऑर्नामेंट्स यानी कि jewellery. Beads from the time of Homo sapiens made of shells, bones and animal teeth have been found. हम ऐसे देखते हैं पुरानी, अ, पिक्चर्स जो होमो होमो सैपियंस होते थे उन्होंने अपने ऑर्नामेंट्स किससे बनाया, शेल से, जो सी में मरीन में हमें आसानी से मिल जाते, बोन्स और एनिमल टीथ, जैसे कि एलिफेंट टीथ से तो बहुत, अ, ज़्यादा कॉमन है कि एलिफेंट टीथ से वो अपना ज्वेलरी पहनते थे, बनाते थे। Does the beginning of human culture go back to the old stone age? ऐसे ही बिगिनिंग हुई ह्यूमन कल्चर की to go back to the old stone age. Remains of tools from the old Stone Age have been found in India at various places from Kashmir to Tamil Nadu. अब जो रिमेन्स थे इनके टूल्स के, यानी जो इनके टूल्स, अ, दिखे एक्सकवेशन के बाद, कहाँ पर मिले? इन इंडिया, इंडिया में, और अलग-अलग कई सारी जगह थी जैसे कश्मीर से लेकर तमिलनाडु। However, not many human fossils from the old Stone Age have been found in India. फिर भी ऐसे कई सारे ह्यूमन जो फॉसिल्स है, ह्यूमन के, ह्यूमन्स के बोन्स है, रिमेन्स है, यानी फॉसिल्स का मतलब है रिमेन्स। रिमेन्स का एग्जाम्पल यहाँ पर दिया है बोन्स, यानी बोन्स ऑफ एनिमल्स या तो बोन्स ऑफ ह्यूमन, ये नहीं मिला है इंडिया में। Fossils of human skull and the collar bone और of an old stone age woman were found on the banks of the Narmada in the vicinity of Hathnora, a village near Hoshangabad in Madhya Pradesh. So यहाँ पर क्या है, जो फॉसिल्स है, फॉसिल्स का मतलब है जो रिमेन्स होता है एनिमल्स या तो ह्यूमन का बोन्स, उससे फॉसिल्स कहते हैं। और वो कहाँ पर फाउंड हुआ, ह्यूमन स्कल यानी खोपड़ी और कॉलर बोन जो है वो स्टोनेज का, स्टोनेज वुमेन का फाउंड हुआ किधर, at the banks of the Narmada, Narmada river के पास। इन द विसिनिटी, यानी विसिनिटी का मतलब है एरिया ऑफ हाथनोरा, ये एक जगह का नाम है हाथनोरा।
Village near Hoshangabad, ये विलेज नज़दीक है होशंगाबाद के in Madhya Pradesh. Besides that, the, the fossilized skull of a child from the Stone Age was found at a village near Puducherry. Some remains of Stone Age humans, यानी उनके कई सारे फॉसिलाइज्ड, यानी एक चाइल्ड का फॉसिलाइज्ड भी मिला था स्टोन एज का, किधर? विलेज नियर पुडुचेरी के। Some remains of old stone age humans और ऐसे कई सारे थे। अब हम यहाँ पे इनकी नीचे पिक्चर दी है पेंटिंग की। यहाँ पर पेंटिंग है an old stone age cave painting from Bhimbetka. Bhimbetka से इनकी एक केव पेंटिंग का पिक्चर है। यहाँ पे देख सकते हैं इनका पेंटिंग्स में मोस्टली एनिमल्स होते हैं, इमेज पर्सन ह्यूमन बींग्स होते हैं, इमेजिनेशन थ्रू से ये सब बनाते हैं। Have also been found in Afghanistan and Sri Lanka, यानी ऐसे कई सारे जगह पर मिला है। Gangapur near Nashik and Shirke Nevasa near Nevasa are among the well known old stone age sites in Maharashtra. So Maharashtra में ऐसे well known old age sites हैं। Gangapur is on the banks of the Godavari river and Shirke Nevasa is in the Pravara basin. Next अब हम आगे आते हैं मिडल स्टोन एज। अब हमारा हो गया है फर्स्ट जो इनका ओल्ड स्टोन एज था, अब वो ख़त्म हो गया। नेक्स्ट हम मिडल स्टोन एज पर आते हैं जो है Mesolithic. So middle stone age यानी Mesolithic age, Homo sapiens in the Middle Stone Age continued to make progress in many different ways. They domesticated the dog due to changes in the climate and the environment in the Middle Stone Age. The way of life of humans had begun to change. So Homo sapiens ने मिडिल स्टोन एज में क्या कंटिन्यू किया था? Progress of many different ways, यानी अलग-अलग चीज़ों में, अलग-अलग डिफरेंट चीज़ में अलग जाने लगे। दे डोमेस्टिकेटेड, यानी वो अपने डॉग्स को पालने लगे, डोमेस्टिकेट करने लगे, अपने पास रखे। Due to changes in the climate and the environment in middle age, यानी कुछ चेंजेस हुआ था एनवायरनमेंट का in middle age, the way of life of humans had begun. फिर अलग way life of human beings की स्टार्ट होने लगी, यानी चेंज हो गई। Besides hunting, Homo sapiens had started to harvest food grains. अब यहाँ पर एनवायरमेंटली चेंज हुआ तो बिसाइड्स हंटिंग, यानी हंटिंग के बदले अब होमो सेपियंस ने क्या स्टार्ट किए? हार्वेस्ट, यानी food grains that grew in the wild and the domesticate animals. अब वो एक फूड ग्रेन्स अपना ग्रू करने लगे, यानी फार्म्स उसका रखने लगे, कल्टीवेट करने लगे, and in the wild and to domesticate animals. Their diet now included various plant foods. अब उनका डाइट क्या है? वेरियस अलग-अलग प्लांट फूड्स हैं। दे ऑल्सो, अब वो झाड़ वाड़ खाने लगे। They also began to settle in one place for a part of the year. अब वो स्टार्ट बिगन यानी अलग एक एक अच्छी प्लेस पर, यानी one place for a part of the year, यानी एक जगह पर कहीं लंबे समय तक, कई लंबे सालों तक वो रहने लगे। Domestication of sheep and goats also goes back to this period. अब ये वापस से डोमेस्टिकेशन होने लगी शीप की, गोट्स की in this time. Taking all this into account, it appears that Homo sapiens now needed several different types of tools that were light in weight and durable for a variety of tasks such as hunting, fishing, harvesting, cutting of trees, etc. So यहाँ पर क्या होमोसेपियंस को अब ज़रूरत पड़ी है किस चीज़ की? हार्वेस्ट करने की, हंटिंग करने लगी, fishing and cutting of trees. कई टाइम तक ड्यूरेबल यानी लॉन्गर टाइम तक ये उनका चले। He used to make implements like the knife and the sickle by firmly fixing a row of blades as small as fingernails into a groove in a bone or a piece of wood. So यहाँ पर क्या है, he used to make implements. अब वो ऐसे औजार बनाने लगे like knife and sickle by firmly, यानी जो वो इजीली फिक्स हो जाए, रो ऑफ ब्लेड्स जैसे स्मॉलली फिंगर नेल्स होते हैं इनटू अ ग्रूव। ग्रूव्स का मतलब है लाइंस। फॉर एन एग्जांपल हमने फोटो देखे होंगे कभी, जो ग्रूव्स होते हैं, यानी ग्रूव्स का मतलब है लाइंस। तो जैसे एक माउंटेन है उसके ऊपर ऐसे लंबे लंबे लाइंस होते हैं, या तो बोन्स के ऊपर या तो पीस ऑफ वुड पे, उसे ग्रूव्स कहते हैं। तो वो फिंगर नेल्स उनके मार्क थे। Many sites of the Middle Stone Age have been found in India. Middle Age Stone Age का जो टाइम था वो कई जगह पर फाइंड हुआ इंडिया में। Among them Bagor in Rajasthan, Bhimbetka in Madhya Pradesh, Langhnaj in Gujarat and Patane in Jalgaon district in Maharashtra are the well known sites. तो ये कुछ वेल नोन साइट्स है ऑफ मिडल स्टोन एज जो फाउंड हुई थी इंडिया में। अब हम यहाँ पर
Here in Middle Stone Age. Middle Stone Age, the stone blades used to make implements were removed from the stone by the fluted core technique. Fluted core technique क्या है? यानी अब आगे देखेंगे। Flute means a long parallel sided depression on the stone and core means the original stone from which the blades are removed. So Middle Stone Age में क्या था, स्टोन ब्लेड्स यूज्ड हुई थी, यानी एज एन इम्प्लीमेंट, जो यानी एक औजार जैसा बनी थी जो निकालती थी रिमूव फ्रॉम स्टोन, यानी वो रिमूव किया जाता था स्टोन से by the fluted core, fluted core technique से। तो यहाँ पे एक फ्लूटेड कोर यानी पिक्चर है, यानी स्टोन्स को ऐसा निकाला जाता था, उसे फ्लूटेड कोर टेक्निक उसका नाम रखा था। तो टेक्निक का मतलब है method. Flute means a long parallel sided depression, यानी एक लंबा सा पैरेलल साइडेड डिप्रेशन है, यानी ऐसा।
ऑन द स्टोन, कहाँ पर? स्टोन पर। And core means the original stone from which the blades are removed. और कोर का मतलब क्या है? जो एकदम नीचे का डीप, डीप ओरिजिनल स्टोन होता है। कोर यानी कि वेरी डीप, यानी एकदम सेंटर या तो एकदम डीपली पार्ट, वो ओरिजिनल स्टोन निकाला जाता था which the blades are removed from blades, यानी ब्लेड से निकाला जाता था बाहर। After the blades were removed from the stone from all sides, जब ब्लेड्स वर रिमूव्ड यानी ब्लेड्स निकाले जाती थी ऑल ऑफ द साइड, यानी हर जगह स्टोन से, the remaining core had such flutes on all sides, जो the remaining रहता था उसमें ऑल साइड्स फ्लूट्स रह जाती थी। Blades removed with his technique are very minute. Blades remove जो टेक्निक है वो बहुत वेरी माइन्यूट यानी बहुत छोटी है। माइन्यूट का मतलब है very small. The size of a nail और स्लाइटली बिग, यानी एक साइज हो जाए नेल का या तो उससे थोड़ा बड़ा। Hence they are called as microliths, जब से उससे कहा जाता है माइक्रोलिथ्स। माइक्रोलिथ्स का मतलब है माइक्रो यानी micro means very small and lithos means stone. So micro का मतलब है बहुत छोटा यानी small and lithos means stone यानी पत्थर, तो इसीलिए इसका नाम रखा गया है microliths. In the Middle Stone Age, arrows were made by fixing a microlith at the tip of a stake. तो मिडल एज में जो एरोज बनाए गए थे, एरोज यहाँ पर पिक्चर है, arrows with microliths as tips. यहाँ पर पहले पिक्चर देखते हैं। यहाँ पर है, in the Middle Stone Age arrows were made by fixing a microlith at the tip of a stick, यानी एरोज बनाए थे। यहाँ पर पिक्चर है arrows with microliths as tips, Middle Stone Age. यहाँ पर है पिक्चर एरोलिथ का, माइक्रोलिथ्स यानी Middle Stone Age, a fluted core, a knife with an edge like a saw made by fixing microliths, Middle Stone Age. ये सब मिडल, मिडल स्टोन एज का इक्विपमेंट्स बना है। यहाँ पर ये नाइफ है जो उसका एज जो है वो एक सॉ की तरह लग रहा है, saw made by fixing microliths. इसका जो कॉर्नर्स है, एज, एज है वो कैसे बना है, फिक्सिंग माइक्रोलिथ्स लगाकर। फिश हुक्स ऑफ बोन्स, यहाँ पर फिश हुक्स जो है यानी फिशिंग जो करते हैं जिससे निकालते हैं उसका हुक्स किससे बना है, बोन्स से यानी हड्डियों से। ये भी मिडल स्टोन एज से आया है। यहाँ पर फ्लूटेड कोर भी मिडल स्टोन एज से है, यानी उनकी टेक्निक क्या थी, एक लंबा पैरेलल फ्लूट था जो उसका साइडेड डिप्रेशन जो था वो कहाँ जाता था, ऑल दूसरी साइड्स पर।
सो, फिर नेक्स्ट में उसको कैसा निकाला जाता था, यहाँ पर पूरा प्रोसेस यानी इस बॉक्स में बताया है। जो उसके ब्लेड्स रिमूव किया जाते थे टेक्निक से, वो बहुत स्मॉलर था यानी बहुत माइन्यूट था। उसका साइज़ ऑफ नेल जो था वो उसका साइज़ कैसा था, नेल से या तो उससे थोड़ा बड़ा। फिर नाम कैसे रखा गया, माइक्रोलिथ्स, यानी कि माइक्रो यानी कि स्मॉल छोटा, लिथ्स का मतलब है स्टोन, तो इसलिए उसका नाम रख दिया है माइक्रोलिथ्स। और ये स्टोन एज में उन्होंने एरोज बनाए थे फिक्सिंग, यानी क्या फिक्स करके, माइक्रोलिथ जो टिप है ऑफ स्टिक उससे फिक्स करके ऐसे एरोज बनाए थे। एरोज यानी जैसे धनुष जो हंटिंग के लिए काम आता है, जो आगे से बहुत पॉइंटेड होता है। मोस्टली बेसिकली उसमें क्या होता है, एक प्लेट लगी होती है, बट यहाँ पर अलग है। सो, अब तक हमने थ्री स्टेजेस पढ़ा है स्टोन एज का। पहला जो था ओल्ड स्टोन एज जो पैलियोलिथिक है, सेकंड मिडिल स्टोन एज यानी मेसोलिथिक एज। अब हम लास्ट स्टेज पर जाते हैं यानी कि new stone age. New stone age यानी नियोलिथिक एज। नियो का मतलब है न्यू एंड लिथिक का मतलब आ, हमने जाना है लिथोस यानी लिथिक यानी stones. In this period, stone tools that were polished to give a smooth, shiny finish were made for the first time. So new Neolithic age में यानी कि न्यू एज में स्टोन्स को यानी टूल्स को क्या एक पॉलिश्ड दिया था। पॉलिश क्यों दिया था? एक स्मूथ फिनिशिंग आने के लिए, जो एक बिल्कुल शाइनी लगे यानी एकदम चमकतीला। Were made for the first time, वो किसके लिए एकदम फर्स्ट टाइम बने थे। As this was a new type of tool making technique, this period was named the new stone age. तो इस एज में एक न्यू टेक्निक लगी थी, new type of making technique थी, तो इसीलिए उसका इस पीरियड का यानी उस टाइम का नाम क्या रख दिया था, न्यू स्टोन एज, क्योंकि यहाँ पर न्यू मेकिंग ऑफ टेक्निक थी। By this time of the new stone age, agriculture and domestication of animals, यानी इस टाइम में न्यू स्टोन एज में क्या है, एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर क्या है, जो हार्वेस्टिंग यानी कल्टीवेट करते हैं और डोमेस्टिकेशन करते हैं ऑफ एनिमल्स की। डोमेस्टिकेशन यानी एक एनिमल्स को, जैसे पेट्स को हम डोमेस्टिकेट करते हैं, डॉग्स है एंड डी काउज है, फिर कैट्स होती है, शिप होती है, ये सब चीज़ों को हम डोमेस्टिकेट करते हैं। ये सब एनिमल्स को हम डोमेस्टिकेट डोमेस्टिकेट करते हैं यानी हम हमारे पास रखते हैं। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स और एनिमल हस्बेंड्री, यानी डोमेस्टिकेशन और एनिमल हस्बेंड्री बिल्कुल सेम वर्ड है, यानी सेम सेम मीनिंग है इसका। Animal husbandry same caring of animals in farm, जैसे हम एनिमल्स की देखभाल करते हैं हमारे फार्म्स में रख के। Had been had become a routine way of life, तो ये इनके न्यू स्टोन एज में एक रूटीन बन गई थी, रोज़ की रूटीन बन गई थी, उनको उनका देखभाल करना, उनको डोमेस्टिकेट करना।
Hunting was no more the major means of obtaining food. Hunting अब ज़रा भी नहीं थी, यानी एकदम से ख़त्म हो गई थी। Means of obtaining food. It become secondary to agriculture and animal husbandry. अब वो एक सेकेंडरी से एग्रीकल्चरल एंड एनिमल हस्बेंड्री में बन गया था। There are many sites of new stone age culture in India, specially along the Ganga river and in South India. तो यहाँ पर क्या है, there are many sites of new stone age. यहाँ पर कई सारी अलग अलग स्टोनेज बनी है, यानी कई सारे अलग अलग साइट्स है of new stone age culture के। कहाँ पर? इंडिया में। हमने पीछे भी पढ़ा था कि इंडिया में ऐसे कई सारी अलग अलग जगह है जो स्टोनेज साइट्स है, यानी जैसे ओल्ड स्टोनेज साइट्स हम देखा जाए तो महाराष्ट्र में है और उस अलग अलग जगह पर है, रिवर बैंक्स के तरफ बनी है। और मिडल स्टोनेज में जो है साइट्स जो है अलग, ओल्ड स्टोनेज की साइट अलग है, मिडल स्टोनेज की साइट अलग है। एंड मिडल स्टोनेज की साइट्स जो देखी गई है इंडिया में, बगोर इन राजस्थान, भीमबेटका मध्य प्रदेश, लगनाज गुजरात और जलगांव जो महाराष्ट्र के डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ऐसी जगह पर मिडिल स्टोनेज में देखा गया। न्यू स्टोनेज में यहाँ पर ये भी इंडिया में ही देखा गया है, वो किधर है? बट साउथ इंडिया, यानी Ganga river and in South India ये न्यू स्टोनेज की साइट्स जो है वो गंगा रिवर और साउथ में देखी गई है। यहाँ पर न्यू स्टोनेज में एक न्यू एकदम अलग ही पॉलिशमेंट आ गई थी टूल्स के अंदर, न्यू टेक्निक बन गया था। तो न्यू टेक्निक की वजह से इसका नाम क्या रख दिया था, न्यू स्टोनेज। फिर डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स होने लगी, यानी कि एनिमल हस्बेंड्री, एनिमल्स की देखभाल होने लगी और हंटिंग जो थी वो बिल्कुल से बंद हो गई थी और वो खाने पर यानी हार्वेस्ट करने लगे, कल्टीवेशन करने लगे प्लांट्स को, एनिमल्स को, सबको। देयर आर मेनी साइट्स, फिर हमने साइट्स देखी है कि ऐसी कई सारी वहाँ पर साइट्स जो थी वो इंडिया में फाउंड हुई है, इसलिए इसका नाम न्यू स्टोनेज रख दिया, यानी Neolithic age. So students, now we are done with the explanation of the chapter number 6, Stone Age, Stone Tools. So students, so if you understand the whole chapter, so please subscribe to our channel, like, share and comment, share with your friends and with your classmates and your students. Don't forget to check our playlist. So students, till then take care. Thank you.